जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे Indian Navy MR ज्वाइन करने से पहले Indian Navy MR में क्या काम करना पड़ता है उसके बारे में इस वीडियो में जानने वाले हैं। आप सभी को पता होगा Indian Navy MR में तीन पोस्ट होते हैं। पहला पोस्ट होता है शेफ का, दूसरा पोस्ट होता है मेरे भाई स्टीवर्ड का और तीसरा पोस्ट होता है हाइजीनिस्ट का। और तीनों का काम जो मेरे भाई होता है वो अलग अलग होता है। तो अब हम बात करते हैं इस वीडियो में कि अगर आप लोग Indian Navy MR ज्वाइन करते हो तो आपको काम क्या है उसके अंदर वो जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो काम आपको पसंद भी हो सकता है, नहीं भी पसंद हो सकता है। हो सकता है कि आपको ना पसंद हो और Indian Navy MR के सब कुछ आपने पास कर लिया, अब ज्वाइन करना है और अंदर जाके कहोगे अरे यार हमको तो ये काम ही पसंद नहीं, हमको अब छोड़ना है, तो इतना टाइम बर्बाद होगा, सब कुछ बर्बाद होगा, आप बाद में पछताना भी पड़ेगा। तो उससे बेहतर है कि सबसे पहले आप काम जान लो, ठीक है। तो इसलिए ये वीडियो हम आप लोग को लेकर आए हैं। तो इस वीडियो को आप लोग फटाफट से शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो Indian Navy MR की प्रिपरेशन करें, उनको काम के बारे में पता नहीं है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं सेफ में क्या काम करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं मेरे भाई कि ये सेफ में क्या काम करना पड़ता है। ये ऑफिशियल नेवी के ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पर सारा काम के बारे में बताया गया है। तो वो देखो, सबसे पहले सेफ के बारे में बात करते हैं तो आपको मेन्यू के अनुसार भोजन तैयार करना पड़ेगा। भोजन आपको शाकाहारी भी बनाना है और मांसाहारी भी भोजन बनाना है, जिसमें कि मांस को आ, रखा गया, शामिल किया गया है, ठीक है। और राशन का लेखा जोखा भी करना पड़ता है। इसके अलावा आपको अग्निशास्त्र में भी परीक्षित किया जाएगा और संगठन के कु कुशल संचालन के लिए अंतर अन्य कर्तव्य भी आवंटित किए गए हैं। कहने का मतलब ये, अगर आप लोग सेफ ज्वाइन करते हो, ठीक है, सेफ ज्वाइन करते हो तो आपको इसमें कुकिंग करना है, यानी कि आपको खाना बनाना पड़ेगा। अब देखो किसी को मांसाहारी खाना पसंद ही नहीं, अब उनको दे दिया जाएगा कि तुम मांसाहारी खाना बनाओ मेरे भाई, तो वो बना पाएगा बंदा? नहीं बना पाएगा, क्योंकि वो उसको महक से ही उल्टी आने लगेगा, कुछ भी हो जाएगा, समझ रहे हो ना। तो ये सीन होता है मेरे भाई। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को देखना है मेरे भाई कि आपको खाना में क्या पसंद है, ये सेफ आपके लिए बेस्ट होगा या नहीं होगा, वो चीज़ आप लोगों को समझना है, ठीक है। दूसरा चीज़ हम बात करते हैं, किसी को मांसाहारी शाकाहारी दोनों चीज़ आता है खाना बनाने में, वो इंटरेस्ट रखते हैं तो वो सेफ के लिए जा सकते हैं। लेकिन ये भी सीन है कि जब आप फॉर्म फिलअप किए होगे तो फर्स्ट चॉइस में जो देता है वही आपको मिलेगा। जैसे फर्स्ट चॉइस में अगर आपने सेफ डाला है तो आपको सेफ मिल जाएगा, अगर फर्स्ट चॉइस में आपने स्टीवर्ड डाला तो स्टीवर्ड मिल जाएगा, अगर आप फर्स्ट चॉइस में हाइजीनिस्ट डाले तो आपको हाइजीनिस्ट मिल जाएगा। तो फर्स्ट चॉइस में जो डालता है वही मिलता है, ठीक है। इस बात को आप लोग समझिएगा। तो पहला आप लोग ने जाना कि अगर आप लोग सेफ ज्वाइन करोगे, सेफ में आप लोग अगर भर्ती होता है तो आपको खाना बनाना पड़ेगा। उसके अलावा राशन के जितने भी सामान होते हैं, क्या या राशन के अंदर वो खाना का लेखा जोखा आपको करना पड़ता है। उसके अलावा आपको बंदूक का ट्रेनिंग भी दिया जाएगा, ऐसा नहीं कि आपको ट्रेनिंग नहीं दिया जाएगा, बंदूक उंदूक चलाना भी सिखाया जाता है इसके अंदर। तो ये चीज़ होता है सेफ के अंदर। हम बात करते हैं मेरे भाई स्टीवर्ड के अंदर क्या करना पड़ता है। देखो स्टीवर्ड में आपको अधिकारियों के मेस में भोजन परोसने, वेटर के रूप में कार्य करना होगा, हाउस कीपिंग का काम, निधियों, शराब एवं भंडार का लेखा जोखा रखने, मेन्यू तैयार करने आदि का कार्य करना होगा। इसके अतिरिक्त आपको अग्नि शास्त्रों का परीक्षण भी दिया जाता है तथा संगठन में कुशल संचालन के लिए अन्य कर्तव्य भी आवंटित किए गए। कहने का मतलब ये है कि अगर आप स्टीवर्ड ज्वाइन करते हो तो इसमें आपको एक तरह से बेटर जो खाना ऑफिसर लोग होते हैं ना, उनको खाना आपको खिलाना है, उनको परोसना है खाना, हाउस कीपिंग जितने भी सामान आते हैं, राशन के हो गए या कुछ भी सामान, ठीक है, उसको देखभाल करना है, उसको अच्छे तरह से स्टोर में रखना है। उसके अलावा जो दारू वारू जो होते हैं जो मिलते हैं मेरे भाई सोल्जर लोग को, वो दारू वारू का लेखा जोखा आपको रखना है, ठीक है, उसका हिसाब करके रखना है, ठीक है, ये सब। उसके अलावा आपको बंदूक की ट्रेनिंग व्रेनिंग भी आपको दिया जाएगा और इसके अलावा और भी कुछ काम जो होते हैं वो भी आप लोग को करवा लिए जाएंगे। तीसरा हम लोग का पोस्ट जो है, उससे पहले आप लोग अगर पढ़ाई कर रहे हो ना Indian Navy एमआर और एग्जाम क्रैक करना है तो आप लोग को पढ़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके लिए एक बुक की ज़रूरत पड़ेगी और वो बुक है मेरे भाई चक्षु पब्लिकेशन की तरफ से निकाला गया मेरे भाई Indian Navy एमआर और SSR की बेस्ट बुक, जिसमें कि आप लोगों को लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, 2000 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, best practice set previous year के क्वेश्चन इसमें ऐड किए गए। किस तरह से क्वेश्चन आप ऐड किए गए देख सकते हो, पूरा जैसे एग्जाम में पूछा जाता है उस टाइप का क्वेश्चन है। इसके अलावा मेरे भाई इनका एक बुक के साथ प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो प्रैक्टिस सेट भी आप लोग ज़रूर लीजिएगा। लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोनों बुक का। फटाफट से जाइए बुक को परचेज कीजिए और अपना प्रिपरेशन है वो बेहतर बनाइए। तीसरा जो पोस्ट है हम लोग का सैनिटरी हाइजीनिस्ट, जिसमें कि आप लोग देख सकते हो इसमें जो काम होता है साफ सफाई का काम होता है। देखो उन्हें शौचालय और अन्य क्षेत्रों की स्वच्छता बनाए रखने के लिए आवश्यकता होगी। इसके अलावा आपको मतलब कि अग्नि अग्नि शस्त्र में भी परिचित किया जा, जाएगा और संगठन के कुशल संचालन के लिए अन्य कर्तव्य भी आवंटित किए जाएंगे। कहने का मतलब ये कि अगर आप लोग हाइजीनिस्ट ज्वाइन करते हो तो उसमें आप लोग को जितने भी एक ट्रेनिंग एरिया होता है उसके अंदर शौचालय हो गया, उसकी साफ़ सफाई करवाएंगे, ट्रेनिंग एरिया को साफ़ सफाई आपको करवाए जाएंगे। उसके अलावा मेरे भाई आपको जो भी मतलब कि एरिया है ना, पूरा एरिया मतलब साफ सफाई का जितना काम है ना वो आपका होगा, किसका, हाइजीनिस्ट वाला का होने वाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काम का माहौल, जिसमें कि आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। इन शाखाओं में कार्य वातावरण, उनके पेशेवर काम के अलावा उन्हें जहाज पर निगरानी कर्तव्यों के साथ साथ छोटे हथियारों को संभालने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है और जहाज की लैंडिंग और बोर्डिंग पार्टियों के लिए भी परिचित प्रशिक्षित किया जाता है। वे जहाज द्वारा संचालित सभी गतिविधियों में शामिल होते हैं। कहने का मतलब ये है कि आपको तो खाना बनाना, साफ सफाई या आप लोग को खाना परोसने या वेटर का काम करना ही है, लेकिन उसके अलावा जहाज़ पे भी और बहुत सारे काम होते हैं, वो भी आपको काम दिया जा सकता है, जो कि आप लोग देख सकते हो। अंतिम में आप लोग को ये बताया ना, अन्य कर्तव्य भी आवंटित किए जा सकते हैं। तीनों पोस्ट में ये चीज़ आपको मेंशन किया गया। तो अन्य अन्य में यही होगा कि आपको जहाज वहाज पे भी ड्यूटी लग सकते हैं। तो तीनों का काम ये है मेरे भाई। अब देखो किसी को मेरे भाई शौचालय साफ करवाया जाएगा और उसको वो पसंद ही नहीं कि मैं शौचालय साफ मेरे से नहीं होगा भाई, अगर वो पोस्ट उसको मिल जाए तो वो काम करेगा नहीं, उसका टाइम भी बर्बाद होगा, सब कुछ बर्बाद होगा। तो अभी अगर आप लोग जान लेते हो कि उसमें एम आर ज्वाइन करते हो तो उसमें शौचालय साफ करना है, खाना बनाना है, वेटर का काम करना है, ये सब काम करना है, तो आपको ये सब काम पसंद है तो आप करो, आपको आराम से ज्वाइन करना चाहिए Indian Navy एमआर। अगर ये सब काम पसंद नहीं है तो फिर एमआर ना ज्वाइन करके आप दूसरा चीज़ ज्वाइन करो, SSR ज्वाइन करो, उसमें टेक्निकल चीज़ होता है, उस SSR में ये सब काम नहीं करना पड़ता, SSR का काम कुछ और होता है, वो नेक्स्ट वीडियोज़ में आप लोग को हम बताएंगे, ठीक है। एक छोटा सा काम आप लोग और कर सकते हो, हमारे सेकेंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, लिंक का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, बहुत अच्छे अच्छे वीडियो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा मेरे द्वारा। तो आप लोग एक बार हमारे सेकेंड चैनल पर जाके सपोर्ट करो, जितने भी नए कैंडिडेट हो यहाँ पे जैसे सपोर्ट कर रहे हो, एक बार प्लीज़ आप लोग वहाँ पे भी जाकर सपोर्ट करना। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सेकंड चैनल का, जाइए फटाफट से और वहाँ पे भी हमारे को सपोर्ट कीजिए और वीडियो देखे, ठीक है। आज का वीडियो हम यहीं पे खत्म करते हैं, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।